अस्सलाम वालेकुम, first year commerce business mathematics chapter number five start करेंगे। चैप्टर नंबर फाइव का नाम है Linear and Quadratic Equations. आज हम इसके अंदर 5.1 से लेके 5.52 तक के सवालात को कवर करेंगे, ठीक है। चैप्टर शुरू करने से पहले हम इसमें देख लेते हैं कि इस चैप्टर के अंदर हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम बात करेंगे Linear equations के बारे में। Linear equation in one variable, ठीक है, यानी कि, अ, इसके अंदर जो आपके कोर्स के अंदर जो शामिल हैं वो Linear equation भी शामिल है और quadratic equation भी शामिल है। पहले हम देखेंगे कि Linear equation अगर एक वेरिएबल हो, वेरिएबल को आप इस तरह से ले लें, जब हम अक्सर इक्वेशंस देखते हैं जिसके अंदर हम देख रहे होते हैं कि two x plus three y या two x plus five is equals to nine, इस तरह की इक्वेशंस होती हैं। तो एक्स और वाई और जेड कोई भी जो आपके पास छोटे, अ, लेटर्स में अल्फ़ाबेट्स दिए हुए होते हैं वो चीज़ हमारी कहलाती है वेरिएबल, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे linear equation in one variable. इसके बाद इसका हम देखेंगे solution कि किस तरीके से हम Linear equations को सॉल्व कर सकते हैं। अब इसके बाद फिर, अ, साइमल्टेनियस इक्वेशंस की बात आएगी। साइमल्टेनियस इक्वेशंस को हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, आ, तो अभी के लिए हम इसको छोड़ देते हैं। फिर इसके बाद हम देखेंगे methods of solving simultaneous equations, किस तरीके से हम साइमल्टेनियस इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हैं। इसके दो मेथड्स हमारे यहाँ पे कोर्स में शामिल हैं, एक है मेथड ऑफ एलिमिनेशन और दूसरा है मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन, ठीक है। एलिमिनेट करना यानी कि निकाल देना किसी चीज़ को, या सब्सटीट्यूट करना कि एक वैल्यू के अंदर हम दूसरी वैल्यू को डाल के सब्सटीट्यूट बना के फिर उसकी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। इसके बाद फिर हम देखेंगे quadratic equations के हवाले से, एक हमारी Linear equations हैं और दूसरी हमारी quadratic equations हैं, ठीक है। Solution ऑफ quadratic equation, आप इसके अंदर भी solution की बात करेंगे तो वहाँ पे हमारे पास तीन मेथड्स यहाँ पे दिए हुए हैं कि सबसे पहले मेथड ऑफ फैक्टराइजेशन, फिर method of completing square, and then हम देखेंगे मेथड ऑफ क्वाड्रेटिक फार्मूला, ठीक। आज के चैप्टर, अ, सॉरी, आज के लेक्चर में जो हम चीज़ कवर करेंगे वो हम देखेंगे Linear equations के हवाले से, ठीक है। साइमल्टेनियस इक्वेशन हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। अच्छा, इसमें Linear equation को समझना सबसे पहले ज़रूरी है कि Linear equation क्या होती हैं। General form of linear equation और first degree equation in one variable is equal is x, ठीक है। अब इसके अंदर देखिए first degree, second degree, third degree, ठीक है, इसको हम तय करते हैं। अब जैसे यहाँ पे एक स्टैंडर्ड फॉर्म दी हुई है, ठीक है, एक स्टैंडर्ड फॉर्म है Linear equation की। इसके अंदर हमारे पास जो ए, बी और सी हैं ये हमारे कॉन्स्टेंट्स हैं जो कि इक्वल्स टू ज़ीरो नहीं होते हैं, ठीक है, इनकी कोई ना कोई वैल्यू होती है। अब इसके बाद इसमें x एक चीज़ यहाँ पे दी हुई है, x के मायने होते हैं कि ये हमारे पास यहाँ पे कांस्टेंट के साथ वेरिएबल जुड़ा हुआ है। अब अगर आप इस स्टैंडर्ड फॉर्म को देखें Linear equation की, तो इसके अंदर हमारे पास सिर्फ एक वेरिएबल है, सिर्फ x, और दूसरा इसके अंदर हमारे पास x की पावर जो है वो कुछ नहीं है, इसका मतलब वन है, ठीक है। तो ये चीज़ हमारी फर्स्ट डिग्री कहलाती है। अगर इसकी पावर इस पूरी इक्वेशन के अंदर पावर टू आ रही होती है तो हम सेकेंड डिग्री इस तरीके से क्यूब को हम बढ़ाते चले जाएंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ इसके अंदर सिर्फ वन वेरिएबल की इक्वेशन है ये। अभी आगे आप जाके देखेंगे कि टू वेरिएबल्स की इक्वेशंस भी आएंगी, सही। इसमें कुछ यहाँ पे एग्जांपल्स दी हुई हैं, यानी कि x plus three is equals to eight, देखिए यहाँ पे x जो है ये वेरिएबल है, ठीक है।
और ये हमारी linear equation in one variable है, ठीक है, एक वेरिएबल के साथ। फिर x upon four is equals to six, ये चीज़ भी हमारी इक्वेशन कहलाएगी। जहाँ पे भी हमारे पास इज़ इक्वल्स टू का साइन आ जाता है तो वो चीज़ हमारी इक्वेशन बन जाती है, ठीक है। जब तक कि इक्वल्स टू का साइन नहीं है तो वो एक एक्सप्रेशन है, और जैसे ही हम यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन डाल देते हैं किसी भी एक्सप्रेशन के अंदर तो वो चीज़ हमारी इक्वेशन बन जाती है। फ़िलहाल हम Linear equation की बात कर रहे हैं। फिर six x minus eleven is equals to twenty one minus two x, यहाँ पे भी ये देखें आप, इसके अंदर एक्स की पावर यहाँ भी वन, यहाँ पे भी वन, और बाकी इसके साथ कॉन्स्टेंट्स हैं, ठीक है। तो वन variable linear equation और साथ में फर्स्ट डिग्री, ठीक है, यानी कि पावर जो है वो वन है वेरिएबल्स की। ये चीज़ यहाँ पे आपको बता दी गई है, these are the first degree और linear equations because highest power of variable of x is one, ठीक है। इसके बाद फिर solution की अगर बात की जाए कि solution ऑफ Linear equations क्या होता है, we have to separate value of variable from other term और टर्म्स, ठीक है। हम solution जो है, जब हम भी solution के ऊपर आते हैं तो उसके अंदर हम बात करते हैं कि एक्स की वैल्यू को हमने फाइंड आउट करना है। अब देखिए यहाँ पे अगर आप इस इक्वेशन को देखते हैं तो ये इक्वेशन जो है एक्स की वैल्यू डिपेंड कर रही है इन दोनों कॉन्स्टेंट्स के ऊपर, ठीक है। यानी कि हम इसमें थ्री को यहाँ शिफ्ट करेंगे तो ये प्लस का थ्री है, वहाँ जाके माइनस हो जाएगा, एट माइनस थ्री, फिर वो बताएगी हमें कि एक्स की वैल्यू क्या है। तो यही काम हम करते हैं जब भी हमने solution करना होता है Linear equations का, तो हम सेपरेट कर रहे होते हैं वेरिएबल को दूसरी टर्म से। जैसे आपको यहाँ बताया कि x plus three is equals to eight था, तो इसमें हमने यहाँ पे थ्री को यहाँ शिफ्ट कर देना है, एक्स सेपरेट हो जाएगा, फिर एट माइनस थ्री का आंसर आ जाएगा। इस तरीके से अगर इसको हम देखना चाहें तो यहाँ पे एक्स को सेपरेट करना है, फोर यहाँ डिवाइड हो रहा है, इज इक्वल्स टू के साइन की दूसरी साइड पे जाएगा तो वहाँ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि फोर इंटू सिक्स या सिक्स इंटू फोर हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स सेपरेट हो जाएगा हमारे यहाँ पे भी। यहाँ देखिए अगर हम, तो यहाँ पे हम पहले तो दोनों एक्स को साथ में कंबाइन करेंगे, इस, इस सिक्स एक्स और minus two x, minus two x को हम इस तरफ शिफ्ट करेंगे। अच्छा, कोशिश ये करनी चाहिए कि हम जब भी solution कर रहे हों तो जो नंबर एक्स की वैल्यू या वाई कोई भी वेरिएबल की वैल्यू जिसकी आप वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं, जो बड़ी वैल्यू है उसके पास छोटी वैल्यू को शिफ्ट करें। जैसे हमने टू एक्स को शिफ्ट करना है सिक्स एक्स के पास, सिक्स एक्स को टू एक्स के पास नहीं लेके आएंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ माइनस इलेवन था यहाँ पे, हमने इसको दूसरी साइड पे शिफ्ट कर दिया तो ट्वेंटी वन प्लस इलेवन हो जाएगा। फिर दोनों को वैल्यूज़ को फाइंड आउट करके हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका डिटेल में मेथड आपका आगे हम देख रहे हैं। तो ये चीज़ उन्होंने यहाँ पे हमने बता दी आपको कि वेरिएबल इक्वल्स टू नंबर, यानी कि वेरिएबल की वैल्यू बराबर होती है किसी न किसी नंबर के। exercise शुरू करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने क्लास इलेवेंथ यानी कि First year commerce के मज़ीद चैप्टर्स देखने हैं तो हमारे चैप्टर्स जो हैं तकरीबन सारे अपलोड हो चुके हैं। आ, सिर्फ ये एक चैप्टर नंबर फाइव और चैप्टर नंबर फोर हमारा रह चुका है, ठीक है। तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके तमाम चैप्टर्स को देख सकते हैं। तो हम exercise शुरू करते हैं।
5.1 solve the following equations for x, इसका पार्ट वन लिया हमने, x plus seven is equals to one. अब देखिए हमने यहाँ पे सबसे पहले solution का तरीका ये है कि आपने पहले इक्वेशन को एज इट इज़ उतार लेना होता है, उसके बाद फिर हमने प्लस सेवन था, इसको हमने सेपरेट करना है एक्स से, तो हमने सिंपली इसको शिफ्ट करना है इक्वल्स टू की दूसरी साइड पर, ठीक है। तो वही काम हमने किया, प्लस का सेवन था, यहाँ आके हो गया ये माइनस का सेवन। इस तरीके से हमारा ये आंसर आ गया, एक्स की वैल्यू आ गई माइनस सेवन, ठीक है। नेक्स्ट इसके अंदर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, two x minus three is equals to three x plus four. अब देखें इसको हमने दोबारा से यहाँ पे इक्वेशन को एज इट इज़ उतार लिया है। इसके बाद फिर यहाँ मल्टीप्लिकेशन हो रही है टू से पूरा ब्रैकेट और यहाँ मल्टीप्लिकेशन हो रही है थ्री से पूरा ब्रैकेट मल्टीप्लाई हो रहा है। तो सिंपली इसके अंदर आपने करना ये है कि two x minus two three ज़ा सिक्स, थ्री एक्स प्लस थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब देखें एक एक्स यहाँ है, एक एक्स यहाँ है। मैंने आपसे कहा कि जहाँ पे एक्स की वैल्यू बड़ी होगी, बड़ी वैल्यू के पास हम छोटी वैल्यू को लेके जाएंगे अगर हमें पॉजिटिव रखना है, ठीक है। इन केस ये माइनस का थ्री एक्स होता है ना, तो इसको हम यहाँ शिफ्ट कर लेते हैं क्योंकि हमने एक्स को पॉजिटिव बनाना है, सही। लेकिन अभी एक्स को हम यहाँ से थ्री एक्स को नहीं छेड़ेंगे, हम टू एक्स को इधर शिफ्ट करेंगे। तो यहाँ पे ये इधर प्लस का था टू एक्स, दूसरी साइड पे आएगा तो ये यहाँ आके माइनस का हो गया, ठीक है, three x minus two x. इसी तरीके से हम माइनस सिक्स को यहीं रखेंगे, ट्वेल्व को हम दूसरी साइड पे शिफ्ट कर देंगे, ठीक है, ट्वेल्व को हम सिक्स के पास ले जाएंगे। तो माइनस का सिक्स था हमारा यहाँ पे एज इट इज़ रखा और ट्वेल्व माइनस प्लस का था यहाँ आके माइनस का हो गया, ठीक है। थ्री माइनस टू एक्स के equivalent, minus six minus twelve eighteen के, माइनस एटीन के, क्योंकि बड़े नंबर की साइन लगाएंगे। इस तरीके से हमारे पास सेपरेट करने के ऊपर एक्स का आंसर आ गया माइनस एटीन। फिर नेक्स्ट हमने लिया है 5.6, x upon three is equals to six. इसमें भी हमने एक्स को सेपरेट करना है। हमने पहले इक्वेशन एज इट इज़ उतार ली, इसके बाद हम यहाँ पे ये थ्री जो है ये मल्टीप्लाई, अ, डिवाइड हो रहा था, जब इसको हम दूसरी साइड पे लेके जाएंगे इक्वल्स टू के, तो वहाँ जाके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि सिक्स इंटू थ्री, और एक्स का आंसर हमारा आ गया एटीन। नेक्स्ट हमने लिया है 5.9 और इसके अंदर देखिए मल्टीपल ब्रैकेट्स दिए हुए हैं आपको। तो ब्रैकेट सॉल्व करने का तरीका हम अपने चैप्टर वन में देख चुके हैं कि हमने इनर मोस्ट ब्रैकेट से स्टार्ट करना होता है, जो सबसे अंदर का ब्रैकेट होता है वहाँ से हम लेके स्टार्ट करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंड करते हुए बाहर ले आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वैल्यूज़ को हमने एज इट इज़ उतार लिया, इसके बाद इनर मोस्ट ब्रैकेट जो है वो ये था, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई किया, सिक्स एक्स हो जाएगा, minus minus plus six two ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। ये इनर मोस्ट ब्रैकेट खुल गया हमारा। टू एक्स दिया हुआ था यहाँ पे, माइनस सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे हम इनको जो एक्स की वैल्यूज़ हैं उनको साथ में सॉल्व कर लेंगे और जो कॉन्स्टेंट्स हैं उनको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आप टू एक्स एक ये पॉजिटिव का दिया हुआ है और एक यहाँ पे भी पॉजिटिव दिया हुआ है टू एक्स, ठीक है। इन केस अगर हम इसको देखें, अगर मैं शिफ्ट करती हूँ इसको यहाँ पे इस वाले टू एक्स को इसके पास, तो यहाँ पे आके ये माइनस का टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम बजाय इसके कि हम शिफ्ट करें, हम इसको एज इट इज़ यहीं पे कैंसिल कर देते हैं, यानी कि टू एक्स को कैंसिल कर दिया और इस टू एक्स को, क्योंकि दोनों पॉजिटिव थे, ठीक है। दूसरी तरफ कोई भी जाता वो इधर आए या लेफ्ट से राइट या राइट टू लेफ्ट, दोनों केसेस के अंदर हमारे पास इसमें कैंसिलेशन ही होनी थी, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास बचा minus six x plus twelve minus six, इन दोनों को ट्वेल्व माइनस सिक्स हमने यहाँ पे लिख लिया और माइनस का सिक्स एक्स था, इसको हमने इक्वल्स टू की दूसरी साइड पे शिफ्ट कर देना है, ठीक है। तो दूसरी साइड पे शिफ्ट होके ये माइनस का सिक्स एक्स प्लस का सिक्स एक्स हो गया, ट्वेल्व माइनस सिक्स सिक्स होता है, यानी कि six x is equals to six, ठीक है। दो देखें इसके अंदर मैं इधर उधर दोनों शिफ्ट कर रही हूँ क्योंकि हमें पता है कि इक्वल्स टू का मतलब ही यही होता है कि ये इसके इक्वल, तो मैं इसको उधर लिखूँ या उधर लिखूँ, मैं शिफ्ट नहीं कर रही, मैं सिंपली इसको लिख के आपको दिखा रही हूँ, प्रेजेंट इस तरह से कर रही हूँ कि कभी इस तरफ लिखा और कभी इस तरफ, ठीक है। तो तरीके से इसको लिखा हमने यहाँ पे। इसके बाद फिर एक्स की वैल्यू हमने एज इट इज़ यहाँ पे लिख ली और सिक्स यहाँ पे इसके साथ एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा था, इक्वल्स टू की दूसरी तरफ गया तो ये डिवाइड हो गया, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे हमने सिक्स को कैंसिल कर दिया और हमारे पास आंसर आ गया वन, ठीक। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया है five point eleven, x upon two plus x upon six is equals to two, ठीक है। यहाँ हमने रखा एक्स अपॉन टू और x upon six is equals to two कर दिया। इसके बाद यहाँ पे हम एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम आप लोग लेना जानते ही होंगे कि टू और सिक्स का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो टू वन ज़ टू एंड टू थ्री ज़ सिक्स, ठीक है। इसके बाद हम दोबारा थ्री से इसको कैंसिल कर देते हैं, यानी कि टू इंटू थ्री जो है हमारे पास आ जाएगी वैल्यू सिक्स, ठीक है। तो ये हमने वैल्यू यहाँ पे ले ली। अब इसके बाद टू के टेबल में सिक्स कितने टाइम्स जाता है वो हम यहाँ लिख लेते हैं, यानी कि थ्री टाइम्स जाता है, तो थ्री से मल्टीप्लाई होके ये हो जाएगा हमारा थ्री एक्स। इसी तरीके से सिक्स के टेबल में सिक्स वन टाइम जाता है तो यहाँ पे वन और एक्स मल्टीप्लाई होके हो जाएंगे एक्स, ठीक है। Three x plus x four x हो गया। इस सिक्स को हमने शिफ्ट कर देना है टू के पास, तो यहाँ पे शिफ्ट होके ये डिवाइड हो रहा था, इधर जाके ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि टू इंटू सिक्स हमारे पास आ जाएगी वैल्यू ट्वेल्व, यानी कि four x is equals to twelve. X को सेपरेट करना है, एक्स को यहीं पे हमने छोड़ दिया, फोर यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा था, इक्वल्स टू की दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो गया। यहाँ पे भी कैंसिलेशन कर देंगे सिंपली, फोर वन ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। इस तरीके से आंसर हमारे पास आ गया x is equals to three. इसके बाद हमने लिया है five point thirteen, x plus one upon six is equals to x plus two upon nine. हमने यहाँ पे इनकी वैल्यूज़ को पहले एज इट इज़ उतार लिया। अब यहाँ पे देखें सिंपली बहुत आसान सा काम हो रहा है कि हम यहाँ पे दोनों को कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करने से नाइन इधर शिफ्ट हो गया एक्स प्लस वन के पास और ये सिक्स की वैल्यू शिफ्ट हो गई एक्स प्लस टू के पास, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास कोई भी चीज़ फ्रैक्शन में मौजूद नहीं है, हमने सिंपली इसको एक स्टेटमेंट में लिया है सीधी सीधी सी, और nine x plus nine one ज़ा nine, six x plus six two ज़ा ट्वेल्व।
अब देखें यहाँ पे नाइन एक्स और सिक्स एक्स, ठीक है, हमने बात की है कि एक्स को पॉजिटिव रखना है तो हम नाइन एक्स के पास इस सिक्स एक्स को शिफ्ट करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे की, nine x minus six x is equals to twelve, और इस नाइन को हमने शिफ्ट कर दिया इस ट्वेल्व के पास, तो ट्वेल्व माइनस नाइन, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई हमारे पास थ्री एक्स और ये हो गया थ्री, और एक्स को सेपरेट किया हमने यहाँ पे थ्री अपॉन थ्री, यानी कि थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री वन ज़ा थ्री, तो हमारे पास आंसर आ गया x is equals to one. इसके बाद हमने लिया 5.16, seven x minus one upon four x plus three is equals to five upon three. ये हमने वैल्यूज़ को रख लिया। यहाँ पे भी हमने सिंपली इसके अंदर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करनी है और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से हमारे पास थ्री शिफ्ट हो गया सेवन एक्स माइनस वन के पास और फोर एक्स प्लस थ्री चला गया फाइव के पास, ठीक है। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन एक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एक्स, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे देखें ट्वेंटी वन एक्स पॉजिटिव में है, ट्वेंटी एक्स भी पॉजिटिव में है, हमने शिफ्ट करना है ट्वेंटी एक्स को ट्वेंटी वन के पास क्योंकि वो बड़ी वैल्यू है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने करी ट्वेंटी वन एक्स माइनस ट्वेंटी। इसी तरीके से जब हमारे पास एक्स उधर चला गया, हम इस थ्री को शिफ्ट कर देंगे फिफ्टीन के पास, तो फिफ्टीन यहाँ हमारे माइनस का थ्री था, यहाँ प्लस का थ्री हो गया, सही। तो ये हमारे पास <clears throat> इन दोनों की वैल्यूज़ को ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी करा तो एक्स रहा और फिफ्टीन प्लस थ्री हमारे पास आ गई वैल्यू एटीन। अब हमने लिया है 5.18, six upon x minus four upon x minus one is equals to x two upon x plus three. ये एज इट इज़ उतार ली हमने वैल्यूज़। इसके बाद देखें इक्वल्स टू के एक साइड पे हमारे पास ये वैल्यू दी हुई है और दूसरी साइड पे जो वैल्यूज़ दी हुई हैं इनका हमने ले लिया है एलसीएम, यानी कि एक्स और एक्स माइनस वन एलसीएम में आ गए। अब अगर हम इस पूरी टर्म को देखते हैं सिक्स अपॉन एक्स को, तो हमारे पास एक्स के टेबल में एक्स तो जाता है लेकिन ये एक्स माइनस वन यहाँ पे कैंसिल नहीं हो रहा, इसको हम एज इट इज़ लिख लेंगे और ऊपर सिक्स जो दिया हुआ था इसको भी एज इट इज़ लिख लिया, माइनस की साइन ले ली। इसके बाद एक्स माइनस वन तो इससे कैंसिल हो जाएगा लेकिन एक्स हमने एज इट इज़ लिख लिया और ऊपर वाला फोर भी हमने एज इट इज़ लिख लिया, ठीक है। ये टर्म अभी कुछ इसको नहीं छेड़ा, ऐसे ही रखा। इसके बाद यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे सिक्स एक्स माइनस सिक्स, ठीक, और ये माइनस का फोर एक्स, ठीक है। इसी तरीके से फिर साथ में ही जो है हमने यहाँ पे इसको x प्लस थ्री को शिफ्ट कर लिया। ये आप इस तरीके से समझ लें कि इसको हमने यूँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई होके x प्लस थ्री इधर आ गया और टू के पास x, अच्छा इसको भी सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे, तो x x x स्क्वायर हो जाएगा और x वन ज़ा x हो जाएगा, ठीक है। ये टू के पास शिफ्ट हो गया। अब इसके बाद इन ब्रैकेट्स को हम आपस में देख लेते हैं क्या चीज़ ओपन हो रही है। Six x minus six minus four x, six x और फोर एक्स यहाँ पे दो टर्म्स हैं, एक्स वाली सिक्स में से फोर माइनस करें तो बचे टू एक्स और माइनस का सिक्स, एक्स प्लस थ्री आ गया। इस टू को हमने इन दोनों से मल्टीप्लाई कर लिया, इस टू को इससे मल्टीप्लाई किया तो two x square minus टू एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे हमने अब इसके अंदर देखें कि टू एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया, टू एक्स स्क्वायर, टू थ्री ज़ा सिक्स एक्स। अब ये सिक्स इससे दोनों से मल्टीप्लाई होगा, minus plus minus six x minus plus minus six three ज़ा एटीन, ठीक है। Two x square minus two x as it is लिखा हमने यहाँ पे। इसके बाद अब इसके अंदर देखें एक टू एक्स स्क्वायर ये है और एक टू एक्स स्क्वायर ये है, दोनों जो हैं ये पॉजिटिव टू एक्स स्क्वायर्स हैं, दोनों पॉजिटिव टू एक्स स्क्वायर्स हैं, इन दोनों को हम कैंसिल कर देते हैं यहीं के यहीं। इसके बाद ये सिक्स एक्स है प्लस का, ये सिक्स एक्स है माइनस का, इन दोनों को भी हम यहीं पे कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। अब बचा क्या हमारे पास, यहाँ पे माइनस का एटीन बचा और यहाँ पे माइनस का टू एक्स बचा। ये दोनों वैल्यूज़ हमने यहाँ रखी। इसके बाद अगर आप चाहें तो इनको शफल कर लें या फिर यहाँ पे हम माइनस की साइंस को कैंसिल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास, अ, इसको हमने यहाँ पे शफल करके भी दिखा दिया है, आप कैंसिल करना चाहें कैंसिल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ इसके अंदर हमने यहाँ पे रख दी, यानी कि एटीन को हमने इस साइड पे शिफ्ट कर दिया और टू एक्स को इधर शिफ्ट कर दिया। दोनों की साइन माइनस में थी, दोनों प्लस में हो गए। Two x is equals to eighteen आ गया। इसके बाद हमने एक्स को सेपरेट करना है, हमने एक्स को सेपरेट करा, टू वन ज़ा टू एंड टू नाइन ज़ा एटीन, ठीक है। तो ये टू यहाँ के डिवाइड हो गया था, ये चीज़ आ गई हमारी x is equals to nine. इसके बाद लिया हमने यहाँ पे 5.44। बहुत सारे सवाल छोड़ के हम डायरेक्ट 5.44 पे आ चुके हैं यहाँ पे, क्योंकि ये तमाम सवाल तकरीबन एक जैसे हैं। आप लोग इसको खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा, कोई चीज़ पूछनी हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और प्रैक्टिस जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। डायरेक्टली हम इसके ऊपर बिलीव करते हैं कि कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, ठक से पूछ लो, नहीं, आप दो तीन दफ़ा उसको ट्राई करें और जब ट्राई करेंगे आप कोई चीज़ गलत करेंगे तभी कोई चीज़ सही हो पाएगी, अदरवाइज़ कोई चीज़ भी सही नहीं हो पाएगी, सिर्फ हमारी डिपेंडेंसी जो है दूसरों के ऊपर बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा खुद से ट्राई करें और इसको खुद से सॉल्व करें। तो four x minus one upon ten, five x minus two upon four is equals to minus three, और ये माइनस की साइन बीच में आ रही है, इसको हमने पूरे सवाल को एज इट इज़ उतार लिया है। अब इसके अंदर देखिए यहाँ पे हम इन दोनों को एलसीएम में ले लेंगे, टेन और फोर का एलसीएम, टेन और फोर का एलसीएम ने लिया। टू से LCM means least common multiple, ठीक है। तो टू से स्टार्ट करते हैं हमेशा, टू फाइव ज़ टेन एंड टू टू ज़ four, two five as it is उतारा, कैंसिल नहीं हो रहा अभी, टू वन ज़ टू, ठीक है। अब हम इसको फाइव से कर देते हैं, ये चीज़ आ गई, यानी कि टू टू ज़ फोर एंड फोर फाइव ज़ ट्वेंटी, सही, ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब इसको हमने यहाँ पे ट्वेंटी लिख लिया, ठीक है, इसको इरेज कर देते हैं। तो ये ट्वेंटी आ चुका है। अब इसके बाद टेन के टेबल में ट्वेंटी कितने टाइम्स, टू टाइम्स जाता है, बाकी फोर एक्स माइनस वन हमने एज इट इज़ लिख लिया। फोर के टेबल में ट्वेंटी फाइव टाइम्स जाता है और बाकी ऊपर की टर्म हमने एज इट लिख ली। इसको हम इस तरीके से यहाँ पे भी आप लिख सकते हैं याद दिखाने के लिए कि टू, ये क्योंकि टेन टू ज़ा ट्वेंटी होता है, ठीक है। और यहाँ पे आप लिख सकते हैं मल्टीप्लाई बाय फाइव, ठीक है, क्यों, क्योंकि फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, ठीक है, ये चीज़।
ये चीज़ यहाँ पे भी लिख के दिखा दी आपको। Is equals to minus three की साइन थी दूसरी साइड पे, हमने माइनस थ्री एज इट लिख लिया। इनको ओपन कर लेते हैं, टू फोर ज़ा एट एक्स माइनस टू वन ज़ा टू माइनस फाइव फाइव ज़ा twenty five x minus minus plus five two ज़ा टेन अपॉन में ट्वेंटी था is equals to minus three. अब इस ट्वेंटी को शिफ्ट कर देते हैं हम, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, थ्री के पास जाएगा तो सॉरी यहाँ डिवाइड हो रहा है, थ्री के पास जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। Eight x minus twenty five x था, माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स में से हमने माइनस करना है एट एक्स। अच्छा, यहाँ पे एक साइन इसकी मिस हो गई है, यहाँ पे माइनस की साइन आएगी, ठीक है, तो माइनस का सेवनटीन एक्स हो जाएगा ट्वेंटी फाइव में से जब एट के आएगा। बड़ा साइन, बड़े नंबर की साइन लेनी है हमने, यहाँ पे माइनस लगा दिया, ठीक है। इसके बाद माइनस प्लस माइनस टेन में से टू गए, प्लस का एट आ गया क्योंकि टेन बड़ा नंबर था यहाँ पे। इसके बाद ये दोनों की मल्टीप्लिकेशन आपको दिखा दी यहाँ पे, minus seventeen x is equals to three और टू, थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्सटी हो जाएगा ये। ये प्लस का एट था, इसको हम दूसरी साइड पे शिफ्ट करके जब लेके आएंगे तो ये माइनस का एट हो जाएगा, यहाँ पे लिख दिया इसको, यानी कि माइनस सेवनटीन एक्स और माइनस सिक्सटी एट, ठीक है। ये डायरेक्टली थोड़ा सा किया है इसको, यहाँ पे हमने दोनों की साइंस को लिख लिया, ये दोनों की साइंस जो है माइनस में है, माइनस में डिवाइड हो जाएंगी और सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन हो जाएगा और सेवनटीन फोर ज़ा जो है वो सिक्सटी एट होता है। ये x is equals to four आ गया आंसर। इसके बाद हमने लिया है यहाँ पे 5.52। 5.52 के अंदर कहा जा रहा है the sum of two consecutive odd numbers is 140, find the numbers. दो नंबर्स हैं, ऑड नंबर्स हैं, आगे पीछे के नंबर्स हैं और उनका सम जो है वो आ रहा है 140। हमें नंबर्स नहीं पता कि वो नंबर्स क्या हैं, हमें सिर्फ उसका सम पता है और ये पता है कि वो ऑड नंबर्स हैं, ठीक है। तो इसके अंदर <clears throat> हमने सपोजिशन करी कि suppose x be the first odd number then x plus two will be the second odd number, ठीक है। यानी कि हम अगर एक्स बिल फ़र्ज़ आप कहें कि एक नंबर फाइव है, ठीक है, तो फाइव के अंदर हम अगर अ, दूसरा ऑड नंबर मालूम करना चाहेंगे तो हम फाइव प्लस वन तो नहीं करेंगे ना, हम फाइव प्लस टू करेंगे, यानी कि सिक्स और फिर सेवन, सेवन आएगा हमारे पास। तो यही चीज़ यहाँ पे बताइए कि अगर ये फाइव है तो फाइव प्लस टू यानी कि फाइव में अगर हम टू प्लस करें तो सिक्स सेवन हो जाएगा। इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। देयरफॉर एक्स, इन दोनों का सम रखा हमने, एक्स पहला नंबर था प्लस की साइन, एक्स प्लस टू दूसरा नंबर था हमारा, हमें नहीं पता नंबर्स क्या हैं, इन दोनों का सम आ रहा था 140, ठीक है। ये एक्स है और ये एक्स है, टू एक्स हो गया, plus two as it is लिखा, is equals to one forty as it is लिखा, टू एक्स को अकेला कर लिया, माइनस टू हो जाएगा इस साइड पे जाके तो वन थर्टी एट। अब हमने यहाँ से एक्स को भी सेपरेट करना है, टू को यहाँ शिफ्ट कर दिया और टू वन ज़ा टू एंड टू सिक्सटी नाइन टाइम्स जाता है वन थर्टी एट, ठीक है। यानी कि आप टू सिक्स से ट्वेल्व कर लें, फिर कैरी किया वन, टू नाइन से एटीन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये हमारा फर्स्ट नंबर हमने मालूम कर लिया जो एक्स की सपोजिशन की थी। अब हमें दो दो नंबर मालूम करने हैं। दूसरा नंबर एक्स प्लस टू है, ठीक है, ये चीज़ हमने रखी थी सपोजिशन में। एक्स हमारी वैल्यू आ चुकी है सिक्सटी नाइन, वो रखी प्लस टू, यानी कि एक्स प्लस टू बराबर हो जाता है सेवेंटी वन के, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप चेक करना चाहें तो यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं कि पहला नंबर सिक्सटी नाइन था, दूसरा नंबर सेवेंटी वन था, इन दोनों का सम वन फोर्टी आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा आंसर सही आया। तो दो नंबर्स हमने फाइंड आउट करे, एक नंबर हमारा सिक्सटी नाइन और दूसरा नंबर हमारा सेवेंटी वन। ये वो दो ऑड नंबर्स हैं जिन दोनों को अगर हम ऐड करते हैं तो उनका सम बनता है वन फोर्टी। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं तक, और आज के लेक्चर में हमने जो चीज़ें कवर करी वो हमने देखा linear equation in one variable के हवाले से, और हमने इनकी solution देखे कि किस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं जब हमें Linear equation दी हुई हो वन वेरिएबल में, ठीक है। आपने जितने भी सवाल देखे उसके अंदर सिर्फ एक वेरिएबल था एक्स एक्स एक्स, ठीक है, हमने कोई दूसरा वेरिएबल यहाँ पे नहीं देखा। इंशाअल्लाह ताला अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर हम दो वेरिएबल्स के साथ उनको कैसे हम साइमल्टेनियसली सॉल्व कर सकते हैं वो पढ़ेंगे। उम्मीद है आज का लेक्चर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, और इस लेक्चर के हवाले से कोई भी सवालात हैं तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछिए या फिर ईमेल कीजिए, और आप हमारे Facebook Page को भी लाइक कीजिए और Instagram पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, और वहाँ पे भी आप अपने जो कुछ भी सवालात हैं, जो कुछ भी आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही वो पूछ सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।